अक्सर हम लोग ना सुनते आए हैं, जब भी धर्मों का जिक्र होता है तो उसमें एक यही जिक्र होता है कि हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई सब आपस में भाई भाई। इनके बीच में एक धर्म और है, बौद्ध धर्म, जिसकी बहुत सारी मान्यताएं हैं, जिसके बारे में बहुत सारी विवादित स्टेटमेंट भी रही हैं। और एक वक्त के बाद जो महात्मा बुद्ध थे वो भारत में के भारत में पैदा हुए, बिहार में बोध गया में, जहां बताते हैं कि उनको ज्ञान मिला, और लेकिन वो धर्म भारत से धीरे धीरे लुप्त हो गया। तो उसके धर्म के बारे में मैं बैठा हूँ dharmpal malik जी गुरुजी के पास जींद में, तो उनसे डिस्कस करेंगे कि सबसे पहले तो यही है गुरुजी कि बौद्ध धर्म है जो वो भी बहुत बड़ा धर्म है, बहुत सारे देशों में माना जाता है, मगर भारत में पैदा होकर भारत में लुप्त कैसे हो गया?
देखिए, बौद्ध धर्म जो नहीं वो दुनिया का चौथा सबसे बड़ा धर्म है।
अच्छा,
ईसाई, इस्लाम और हिंदू धर्म के बाद बौद्ध धर्म जो नहीं वो चौथा दुनिया का बड़ा धर्म है।
ठीक है।
और जो नहीं साउथ ईस्ट एशिया के अंदर जो नहीं बहुत से देश जैसे श्रीलंका है, नेपाल है, चाइना है, भूटान है, बर्मा है, थाईलैंड है, कोरिया है, वियतनाम है, जापान है, मंगोलिया है, इनके अंदर बौद्ध धर्म पाया जाता है। और ये बातें तो कोई भी बता देगा भाई महात्मा बुद्ध जो नहीं पाँच सौ तिरसठ ईस्वी पूर्व वैशाख की पूर्णिमा के दिन जो नहीं पैदा हुए थे। वो कपिल वस्तु जो नहीं उनका वो जगह थी, वो कपिल वस्तु का राजा था।
हम्म
लुम्बिनी के जंगलों के अंदर उनका जन्म हुआ था। उनकी माता का नाम माया देवी था, पिता का नाम शुद्धोधन था।
हम्म
उनकी सोलह सत्रह साल की उम्र में शादी भी कर दी। पत्नी का नाम यशोधरा था। एक लड़का भी हो गया जिसका नाम राहुल था। लेकिन वो उनतीस वर्ष की आयु के अंदर जो नहीं घर बार को छोड़कर और संन्यास उन्होंने ले लिया।
ठीक है।
उन्होंने संन्यास क्यों लिया?
हम्म
को वो चाहते थे कि ये दुनिया के अंदर ये सुखी रहे, सभी धरती का कोई भी आदमी बल्कि कोई भी जीव दुखी नहीं रहना चाहिए, सब सुख से रहें। उन्होंने तीन सीन देखे।
हम्म
तो मैं बौद्ध धर्म को जो नहीं सबसे वैज्ञानिक धर्म मानता हूं, क्योंकि वो कारण बताता है। महात्मा बुद्ध ये कहते हैं कि संसार जो नहीं वो दुखों का घर है।
हम्म
दुख क्यों है? दुखों के कारण है। कारण क्या है? इच्छाएं हैं। क्या दुखों को दूर किया जा सकता है? वो बताता हाँ किया जा सकता है। कैसे किया जा सकता है? इच्छाओं को कम करके या इच्छाओं के ऊपर कंट्रोल करके। इच्छाओं के ऊपर कंट्रोल कैसे किया जा सकता है, वो उसके लिए रास्ता बताता, अष्ट प्रधान मार्ग, मध्य मार्ग। तो इस प्रकार से ये लॉजिक के आधार पर है। ये फेथ जो नहीं, जैसे दूसरे संत महात्मा ये कहते हैं बस आप विश्वास करो, जो कुछ लिख रखा वो खुदा का लिखा हुआ, आप इससे इधर या उधर नहीं जा सकते।
हम्म।
लेकिन महात्मा बुद्ध एक ऐसा फाउंडर हुआ धर्म का, उसने तो धर्म चलाया भी नहीं था।
अच्छा। हम्म, हम्म, हम्म।
उसकी मृत्यु के सौ साल बाद जो नहीं वो बौद्ध धर्म बना है, उसने तो एक फिलोसफी ऑफ लाइफ दी थी।
अच्छा, उसकी मृत्यु के सौ साल बाद
आ वो लोगों ने लिखे, उसने तो philosophy of way of living दिया था लोगों को, भाई कैसे जीना है, ऐसे जीने से आप सुखी रह सकते हो।
ये ऐसे जीना चाहिए। हाँ।
तो ये वे ऑफ लिविंग है। जैसे आप कुरान शरीफ को भी पढ़ोगे तो कुरान शरीफ के अंदर भी एक वे ऑफ लिविंग है।
हम्म। हम्म।
पैगंबर साहब ये बताते हैं आदमी को क्या खाना चाहिए, क्या नहीं खाना चाहिए, क्या काम करना चाहिए, क्या काम नहीं करना चाहिए, तो वो वे ऑफ लिविंग है। तो पैगंबर साहब तो चौदह सौ साल पहले आए, लेकिन महात्मा बुद्ध तो ढाई हजार साल पहले आ गए थे और उन्होंने लॉजिक के आधार पर जो नहीं वो इस दुनिया को समझाना शुरू किया, और इसलिए ये एक वैज्ञानिक धर्म है।
ठीक है।
वो अपने आप को ना तो सन ऑफ गॉड कहता है, ना मैसेंजर ऑफ गॉड कहता है। वो तो ये कहता है भाई इसलिए दिमाग और ये शरीर ही है जो कुछ है।
अच्छा, अलग अलग धर्मों में बताया जाता है, मतलब जैसे जितना मेरे को पता है।
आज जैसे बाइबल के अंदर है भाई ईसा मसीह जो नहीं वो भगवान का बेटा था, सन ऑफ गॉड था।
हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
ये कुरान शरीफ के अंदर है भाई पैगंबर, पैगंबर का मतलब क्या होता है? मैसेंजर ऑफ गॉड।
हम्म।
तो वो पैगंबर साहब तो हजरत साहब तो यही कहते हैं मैं खुदा संदेश भेजता फरिश्तों के थ्रू और मैं आपको बताता हूँ, मैं तो बीच में उसका वो है ला इलाहा इल्लल्लाह वा मोहम्मद रसूलुल्लाह, वह खुदा एक है और मैं उसका जो नहीं मैसेंजर हूँ।
वो मैं आपको बता रहा हूँ। हम्म। अच्छा।
यही कहते, यही कलमा है पैगंबर साहब।
ठीक है।
तो इसी तरह से महात्मा बुद्ध जो नहीं वो वे ऑफ लिविंग है, और महात्मा बुद्ध जो नहीं खुदा को नहीं मानते, इसलिए बहुत से लोग ये भी कह देते हैं वो नास्तिक था, न वो आत्मा को मानते हैं।
हम्म।
वो तो ये कहते हैं इस जीवन को सुखी बनाने के लिए अष्ट प्रधान मार्ग अपनाओ, और अष्ट प्रधान मिडल वे भी कहते हैं, वह ना तो इस शरीर को ज्यादा सुख दो जैसे मन ने कांटा कर लिया था, या जैनी लोग तपस्या करते हैं, या और ना ही इसको जो नहीं ज्यादा मजे ले, वासनाओं का शिकार बनाओ, जैसे उस समय का ब्राह्मण पुरोहित वर्ग जो नहीं वो यज्ञ वगैरह करता था, सब कुछ करता था, इनकी कोई जरूरत नहीं है।
ठीक है।
तो अष्ट प्रधान मार्ग क्या है मैं आपको ये बताता हूँ।
हाँ।
राइट व्यू, शुद्ध सोच, जो है आदमी की सोच साफ सुथरी और बिल्कुल सीधी होनी चाहिए, और संकल्प राइट थॉट, उसके विचार जो नहीं वो पॉजिटिव होने चाहिए, नेगेटिव विचारों का नहीं होना चाहिए।
ठीक है।
आदमी दूसरों को लिव एंड let live, जियो और जीने दो, तो उसका जो नहीं ये होना।
हम्म, हम्म, हम्म।
शुद्ध वचन स्पीच, अपनी वाणी से कभी भी गलत नहीं बोलना चाहिए। जैसे कबीरदास जी कहते हैं ऐसी वाणी बोलिए मन का आपा खोए और उनको शीतल करे आप भी शीतल होए।
सबका, हाँ, मन का आपा खोए। हाँ।
तो इसी तरह से जो नहीं महात्मा बुद्ध जी ये कहते हैं भाई वचन से जो नहीं किसी को भाषा से ऐसी भाषा नहीं बोलनी चाहिए जो जो नहीं दूसरों को दुख का कारण बनो या दूसरों को तकलीफ दे।
हम्म।
शुद्ध आचरण, राइट एक्शन, चोरी ठगी नशाखोरी इनसे बचना चाहिए। आदमी के जो नहीं वो एक्शन उसके शुद्ध होने चाहिए। राइट लिविंग, जो उसकी कमाई के साधन हुए भी साफ सुथरे होने चाहिए। शराब का व्यापार नहीं करना चाहिए, कसाई नहीं, पशुओं का वध नहीं करना चाहिए। तो इसी तरह से शुद्ध प्रयत्न, उसके लिए कोशिश जो है नहीं वो आदमी को अच्छे तरीके से अपने कामों को सिद्ध करने के लिए उसकी पॉजिटिव सोच होनी चाहिए। राइट माइंडफुलनेस, स्मृति, भाई उसमें जो है नहीं आदमी अच्छा ही सोचे, अच्छा ही काम करे, आदमी के जैसे विचार होंगे वैसा ही वो होगा।
ठीक है।
और राइट माइंडनेस, मेडिटेशन, समाधि, समाधि का मतलब भगवान जो नहीं महात्मा बुद्ध किसी भी देवता का या भगवान का नाम नहीं बताते जिसका सुमरण करो, बल्कि वो तो मेडिटेशन का मतलब है एकांत में बैठकर इस दिमाग में ये सोचो भाई आगे बढ़ने का रास्ता क्या है, ये दुनिया सुखी कैसे रह सकती है, ये जीवन सुखी कैसे, इसी का नाम ही मेडिटेशन है।
अच्छा, अच्छा।
तो वो अष्ट प्रधान मार्ग देते हैं और जो जो नहीं उसके ऊपर साइंटिफिक साइंस के ऊपर आधारित है।
ओके।
महात्मा बुद्ध ये भी कहते हैं आदमी के काम जो नहीं वो बढ़िया होने चाहिए, as you sow so shall you reap, जैसा आप बोओगे वैसा ही काटोगे।
ठीक है।
यही न्यूटन का थर्ड नियम है, action and reaction are equal and opposite to the भाई जिसे गेंद जितनी तेजी से मारोगे उतनी तेजी से उल्टी आएगी अपोजिट में।
Equal and opposite. हम्म।
तो यही महात्मा बुद्ध जो कहते हैं भाई अच्छे कर्म करोगे तो अच्छे रिजल्ट आएंगे, बुरे कर्म करोगे तो बुरे रिजल्ट आएंगे। तो इसलिए ये एक साइंटिफिक धर्म है। और वो जो नहीं ये कहता है वह खुद के दीपक खुद बनो, खुद विचार करो, जिस दिमाग से काम लो।
हम्म, हम्म। पर ये जैसे मैंने ब- पूछा कि भारत से लुप्त कैसे हो गया धीरे धीरे?
अब भारत से लुप्त कैसे हो गया ये बौद्ध धर्म जो नहीं भारत के अंदर बनया, यहाँ का जो नहीं हमारा पुरोहित वर्ग जो है नहीं वो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी क्लेवर है, बहुत ज्यादा चालाक है।
हाँ। अच्छा। हाँ।
आ, यहाँ का ब्राह्मण, इस देश का ब्राह्मण कभी विदेश में पढ़ने के लिए नहीं गया, कोई आया तो उरे आया।
अच्छा।
यहाँ तो तक्षशिला जैसी यूनिवर्सिटी, नालंदा जैसी यूनिवर्सिटियां थी। नालंदा यूनिवर्सिटी के अंदर बिहार के अंदर दस हजार स्टूडेंट थे और पंद्रह सौ दस टीचर थे।
अच्छा।
तो उस जमाने में भी यह एजुकेशन इस देश के अंदर थी। तो ब्राह्मण जो थे नहीं उन्होंने महात्मा बुद्ध को भी एक अवतार बना दिया।
अच्छा।
शंकराचार्य और कुमार भट्ट ने जब इसके हिंदू धर्म के अंदर रिफॉर्म किया आठवीं नौवीं सदी में, तो उन्होंने महात्मा बुद्ध को जो है नी एक हिंदू धर्म का ही अवतार बना दिया।
अच्छा।
इसलिए और जो अधिकतर बातें हिंदू धर्म से ही ली गई थी महात्मा बुद्ध ने भी, इसलिए हिंदू धर्म के अंदर बौद्ध धर्म हिंदू धर्म के अंदर ही समा गया। इसलिए भारत से में अंदर बहुत कम हो गए बुद्ध धर्म को मानने वाले।
ओके।
लेकिन उन्नीस सौ छप्पन में डॉक्टर अंबेडकर ने अपने चार लाख अनुयायियों के साथ बौद्ध धर्म को धारण किया। और अब कुछ लोग जो नहीं कुछ लोग नहीं, सारे संसार के अंदर ही अगर सबसे ज्यादा स्टडी की जाती है यूरोप के अंदर और अमेरिका के अंदर, वो बौद्ध धर्म के ऊपर की जाती है, क्योंकि बौद्ध धर्म जो नहीं लॉजिक और रीजनिंग पर आधारित है, फेथ पर आधारित नहीं है।
अच्छा, ओके।
हाँ, इसलिए एक वैज्ञानिक धर्म है।
तो जैसे मतलब हिंदू में है, अ, मुस्लिम में है, कास्ट है, तो बौद्ध धर्म में भी कास्ट है।
आज नहीं, बौद्ध धर्म के अंदर तो नहीं, वह महात्मा बुद्ध जो नहीं वो जाति पाति से ऊपर उठे हुए आदमी थे।
हम्म,
उस टाइम भी समाज के अंदर छुआछूत भी थी, जातियां भी थी, लेकिन महात्मा बुद्ध ने अपने जो नहीं वो जो मठ बनाए उनके अंदर किसी भी जाति का जो नहीं बगैर किसी भेदभाव के भिक्षु बन सकता था। उन्होंने जो नहीं दलित वर्ग के लोगों को भिक्षु भी बनाया, दलित वर्ग की औरतों को और दूसरी राजरानियों तक को जो नहीं वो भिक्षुणी बनाया, और वहीं उसी के अंदर रहते थे वो मठ के अंदर, ना कोई आ, न छुआछूत थी न कुछ नहीं था।
मठ, मठ था इनका। अच्छा,
इसलिए महात्मा बुद्ध जाति पाति को नहीं मानते, वो तो सारे इंसानों की एक ही जाति मानते हैं, वो जाति पाति से ऊपर उठे हुए आदमी थे। लेकिन हिंदुस्तान से जात पात कभी गई नहीं।
तो दिख ही रहा है। <laughs> लेकिन ये है, जैसे मैंने पढ़ा था कि बिहार के बोध गया में उन्हें ज्ञान प्राप्त हुआ था भी, वो क्या इंसिडेंट था गुरुजी?
नहीं, वो उसको एक वो जो नहीं राजा का लड़का था, सारे उसके ठाट बाट थे, लेकिन उसने सीन देखे, जैसे बुढ़ापा का सीन देखा है, भाई ये दुख का कारण है, बूढ़ा आदमी क्यों होता है।
ठीक है। हाँ।
फिर उसने एक बीमार को देखा, बीमारी भी दुख का कारण है।
हाँ।
फिर उसने आर्थी को देखा, आदमी मर क्यों जाता है, मृत्यु भी दुख का कारण है।
हम्म।
तो इन कारणों को ढूंढ, इन दुखों से कैसे छुटकारा पाया जा सकता है। तो इसलिए उसने तपस्या की जंगलों में, भूखा मर गया, एक उसका जी निकल गया होता भूखे का, पेड़ के नीचे बैठा था। एक सुजाता नाम की लड़की उसके लिए खीर का कटोरा ले आई और उसने जो नहीं फिर ये देखा, जान आई भाई इस शरीर को ज्यादा कष्ट देना जो नहीं वो गलत है।
अच्छा,
इसलिए मतलब उसने मिडल पाथ अपना, मिडल मार्ग, उसको वो वहां अस्सी दिन तक बैठा रहा, बोध हो गया और विचार करता रहा। उसको जो बोध हुआ, बोध मैंने अवेकंड, जैसे एक कहानी आती है, ये एक किताब है मेरे पास, ये जिसके ऊपर कई धर्मों के बारे में है, तो ये पीटर आर्चर की है।
ठीक है। हम्म। हम्म।
इसके अंदर बौद्ध धर्म के बारे में भी इसके अंदर ये कहानी दी गई है। वे महात्मा बुद्ध ने जो है नी, इस महात्मा बुद्ध के पास एक आदमी आया तो उसने पूछा, my friend what are you, he asked the Buddha, are you a god. उसने पूछा क्या आप भगवान हो बुद्ध से?
भगवान है।
उसने कहा नो आंसर्ड बुद्धा। बुद्ध ने कहा नहीं मैं भगवान नहीं हूं। तब उसने पूछा are you some kind of magician, क्या आपको जादूगर हो? तो उसने कहा no. The Buddha answered again,
मैं जादूगर।
बुद्धा अच्छा are you some kind of magician? No. Buddha ने कहा नहीं, मैं मैजिशियन भी नहीं हूँ।
हम्म।
Are you a man, क्या एक आप आदमी हो? बुद्ध ने कहा नहीं, मैं आदमी भी नहीं हूँ। Well my friend then what are you, तब आप क्या हो? तो बुद्ध ने उत्तर दिया, the Buddha replied I am Buddha, मैं अवेकंड हूँ, मुझे ज्ञान हो गया है भाई ये जीवन है क्या और ये जीने का तरीका क्या है, मुझे फिलोसफी ऑफ लाइफ मिल गई है।
अच्छा।
इसलिए बुद्ध का मतलब अवेकंड, जागृत, जागा हुआ, जिसको ज्ञान हो गया। तो ये बुद्ध की इसके अंदर है ये, ये किताब अच्छी काफी, रिलीजन 101, ये 101 प्रश्न पूछे गए हैं अलग अलग धर्मों के अंदर जो शंकाएं हैं उनके समाधान के उत्तर हैं।
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
काफी अच्छी किताब है।
मैंने जैसे पढ़ा है अलग-अलग धर्मों में कि हमारी आत्मा है जो इस शरीर को धारण किए हुए हैं। जैसे हिंदू धर्म में देखा जाता है 84 लाख जोनियां भोग के हम लोग इस मानस देह मिली है हमें, और इसमें अच्छे कर्म करेंगे तो स्वर्ग में जाएंगे। तो बौद्ध धर्म का मतलब क्या कॉन्सेप्ट है?
नहीं नहीं, महात्मा, महात्मा बुद्ध बिल्कुल भी आत्मा को नहीं मानते, वो बिल्कुल साफ शब्दों में लिखते हैं कि आत्मा जैसी कोई चीज नहीं है। ये ए एल बासम की किताब है, मतलब इसके अंदर पूरा 100 पेज का, 103 पेज का चैप्टर दिया गया धर्मों के बारे में, और इसके अंदर बिल्कुल महात्मा बुद्ध साफ शब्दों में लिखते हैं आत्मा नाम की कोई चीज नहीं होती।
अच्छा। अच्छा।
पेज नंबर 238 के ऊपर वो लिखते हैं बासम, Thus there is a no immortal soul, the universe is soulless. दुनिया में, यूनिवर्स में कोई सोललेस है, ये कोई आत्मा नाम की चीज है ही नहीं, और ना ऐसी चीज कहीं की वो बदल जाए। तो इसी प्रकार वो कहते हैं क्या मतलब रीबर्थ, पुनर्जन्म होता है?
हाँ, पुनर्जन्म।
तो महात्मा बुद्ध कहते हैं हाँ पुनर्जन्म होता है, लेकिन वो इस 84 लाख योनि को नहीं मानते, ना वो इस मानते हुए आदमी का अटका आदमी।
अच्छा।
वो तो ये कहते हैं ये आदमी बना क्या किस चीज से है। जैसे हिंदू माइथोलॉजी कहती है ये शरीर 5 तत्व का बना हुआ है, वो तो ये कहता है इस सारी प्रकृति से ही मैटर लिया है, उस मैटर से आदमी बना है, और ये मैटर आदमी के मरने के बाद इस प्रकृति के अंदर ही मिल जाता है।
अच्छा।
जैसे एक पौधा पैदा हुआ, उसने धरती से वायु, वायुमंडल से वायु ली, धरती से जल लिया, सूर्य की रोशनी एनर्जी ली, तो वो बन गया। एक उसकी लिमिट तो है 200, 400, 500 साल, फिर वो इस मिट्टी के अंदर ही मिल जाता है, या पत्ते आते हैं वो जड़ जाते हैं, मिट्टी में ही मिल जाते हैं।
पौधा बन गया। हम्म, हम्म, हम्म।
इसी को वो रीबर्थ कहता है।
अच्छा।
और लेकिन अब आजकल बौद्ध धर्म के अंदर भी महात्मा बुद्ध तो इसको नहीं मानते थे, लेकिन जो धर्म के ठेकेदार हैं वो रीबर्थ को हिंदू धर्म की तरह से मानते हैं। महात्मा बुद्ध तो ये कहता था किसी को गुरु मत मानो, अपने गुरु खुद बनो, अपने दीपक खुद बनो।
हम्म, हम्म, हम्म।
तो जैसे खुशवंत सिंह अपनी जीवनी के अंदर लिखते हैं, ऑटोबायोग्राफी के अंदर, तो ये वो लिखते हैं कि पेज नंबर तीन सौ तिहत्तर के ऊपर ये साफ शब्दों में लिखा, वो कहते मैं एक बार दलाई लामा के पास गया, जो धर्म धर्मशाला में रहता है, लामा मैंने होता धर्मगुरु जो तिब्बती है।
हम्म, हम्म। हम्म।
तो मैंने पूछा गुरुजी क्या पुनर्जन्म होता है? तो उसने कहा हाँ होता है। वह कैसे होता है? तो उसने कहा जैसे ही आपने अखबारों में नहीं पढ़ा, वो एक बच्चा वहां पैदा हो गया और अपना पिछला जन्म बताता है, माँ बाप बताता है, घर बताता है।
उसको सब याद आ गया। हाँ।
तो मैंने उससे प्रश्न किया, क्या आपने हिंदू और बौद्ध धर्म के बजाय ईसाई और मुसलमानों में भी कोई ऐसा बच्चा देखा जो पिछले जन्म को बताता हो या पुनर्जन्म बताता हो?
हम्म।
क्योंकि ईसाई के अंदर क्रिश्चियन धर्म में और इस्लाम धर्म के अंदर रिवर्स नहीं है, पुनर्जन्म नहीं है। तो दलाई लामा ने कहा you have the point, तेरी बात में दम तो है। तो मैंने कहा, खुशवंत सिंह कहता फिर आप इस बात का प्रचार क्यों नहीं करते, ये कुछ नहीं होता पुनर्जन्म वगैरह।
हम्म। हम्म।
तो दलाई लामा कहने लगे you want to close my business, तो मेरी दुकान बंद करना आया है कि यहाँ पर।
ओ
ये साफ शब्दों में इस किताब के अंदर खुशवंत सिंह लिखता है, पेज नंबर तीन सौ तिहत्तर के।
अच्छा। You want to close my business.
इसलिए महात्मा बुद्ध जो नहीं रीबर्थ को तो मानता है, लेकिन इस रीबर्थ का भी अंधविश्वास बना दिया है।
हाँ।
वो तो ये कहता है ये आदमी प्रकृति का हर जीव इस प्रकृति से ही मटेरियल लेके बनता है, इस प्रकृति में ही मिल जाता है और फिर दोबारा वो जो इस प्रकृति के मटेरियल लेके फिर जो जन्म हो जाता है, वो इसको रिवर्स करता है।
हम्म हम्म हम्म। धरती से बना है, इसमें मिल जाता है। हाँ। अ, मैंने जैसे देखा है कि हर धर्म में गुरु प्रथा चलती है, जैसे उधर मौलवी है, इधर अपने धर्म गुरु हैं, तो बौद्ध धर्म में गुरु प्रथा।
ना ना महात्मा बुद्ध गुरु प्रथा नहीं मानता, ना तो वो अपने आप को भगवान का अवतार मानता है, ना वो ऐसा कोई स्वर्ग नरक जैसी मानता है, ना कोई किसी देवता का भगवान का नाम बताता है जिसकी आप माला जपो।
ठीक है। हाँ।
वो तो ये कहता है भाई ये दिमाग ही जो नहीं सब कुछ है, और गुरु अपने दीपक खुद बनो, ये उसके आखिरी शब्द थे।
अच्छा।
गुरु वगैरह नाम की कोई चीज नहीं। लेकिन आजकल भी जैसे लामा मैंने धर्म गुरु, बौद्ध धर्म के अंदर भी धर्म के ठेकेदार और गुरु बन रहे हैं, महात्मा बुद्ध इसको बिल्कुल नहीं मानता।
हम्म हम्म। अगर महात्मा बुद्ध कहता था कि गुरु नहीं है, दिमाग ही दीपक है, तो I think communist थे।
कुछ लोग ये कहते हैं भाई क्या महात्मा बुद्ध नास्तिक थे?
हाँ।
तो हाँ, इस मामले में वो भगवान को नहीं मानते, ना आत्मा को मानते, वो नास्तिक थे। बहुत से लोग ये भी कहते, जैसे डॉक्टर अंबेडकर, बाबा साहब अंबेडकर भी कहा करते थे, वो एक तरह के कम्युनिस्ट थे।
अच्छा।
तो कम्युनिस्ट वो इस सेंस में थे, वो भगवान को नहीं मानते। कार्ल मार्क्स, हालांकि वो पाँच सौ तिरसठ ईस्वी में पैदा हुए थे और कार्ल मार्क्स अठारह सौ अठारह में पैदा हुआ, दोनों के जन्म के बीच में तेईस सौ इक्यासी वर्ष का फर्क है, लेकिन थ्योरी ये लगभग एक जैसी मिलेगी आपको।
हम्म हम्म, अच्छा।
कार्ल मार्क्स कहता है भाई धर्म जो है नहीं वो अफीम का काम करता है समाज के लिए, ये एक नशा है।
अच्छा।
वो भगवान को नहीं मानता, कम्युनिस्ट नहीं मानता। इसी प्रकार से महात्मा बुद्ध भी भगवान को नहीं मानता। महात्मा जो आदमी का आदमी शोषण करे, मार्क्सवाद, कार्ल मार्क्स इस बात का खिलाफ करता है।
हम्म, हम्म, हम्म।
इसी तरह से महात्मा बुद्ध कहते हैं जो पुरोहित वर्ग है वो निम्न वर्ग का जो नहीं एक्सप्लॉइटेशन कर रहा और that is रोंगर, वो इसके खिलाफ थे। और उन्होंने सारी आवाज उस टाइम जो नहीं, जैसे ये कहते हैं मतलब मुसलमान ये कहते हैं कुरान जो नहीं वो अल्लाह की तरफ से आई है, इसी तरह से हिंदू लोग ये कहते हैं वेद जो नहीं वो भगवान ने लिखे हैं।
अच्छा।
भगवान ने तो अपना संदेश ऋषि मुनियों के पास भेजा और ऋषि मुनियों ने आगे दिया मौखिक रूप से, तो ये भगवान के लिखे हुए हैं।
अच्छा। ओके।
तो उसको ये महात्मा बुद्ध इसको नहीं मानता, वो ये, ये कहता है ये वेदों के ऊपर भी, वेदों में जो लिख रखा है ये जरूरी नहीं वो सही हो, आंख मीच के अंदर विश्वास मत करो, जो लिखा वो लॉजिक के आधार पर सही है या नहीं है, और वो वेद भगवान की देन नहीं है, संस्कृत भाषा देवताओं की भाषा नहीं है।
हम्म, हम्म, हम्म।
इसलिए उसने अपना प्रचार लोकल भाषा के अंदर किया, पाली भाषा के अंदर किया, जो उस समय आम लोगों की भाषा थी।
अच्छा।
तो जो आम लोगों की भाषा थी उसमें उसने अपने धर्म का प्रचार किया। और जो नहीं वो 35 वर्ष के प्रचार करने लग गए थे, 80 साल के चार सौ तिरासी ईस्वी बीसी पूर्व मरे, और लगभग तो उनका धर्म का प्रचार उनके जीते जी हो गया था।
हाँ।
और उसका कारण ये था कि बहुत से राजा उनके मरने के बाद भी, जैसे कनिष्क था और अशोक था, हर्षवर्धन था, उन्होंने लोग धर्म को, बौद्ध धर्म को प्रोटेक्शन दी।
हम्म, अच्छा।
और जो अशोक ने तो अब जो बौद्ध धर्म को फैलाने के लिए श्रीलंका के अंदर भी अपने बेटा और बेटी भेजे थे, और बौद्ध वृक्ष का भी टहनी भी भेजी थी, बोधि वृक्ष जिसको कहते हैं, पीपल का पेड़।
हम्म, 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 हम्म।
लेकिन उसके बाद गुप्त राजाओं ने जो वो हिंदू धर्म को अपना लिया, और वो धीरे धीरे जो फिर मुसलमान भी आ गए, उन्होंने भी बहुत से मठों को आग लगाई, और जो यहाँ भिक्षु थे वो या तो कत्ल कर दिए गए या वो दूसरे देशों के अंदर भाग गए।
ठीक है।
तो इस तरह से धीरे धीरे हिंदुस्तान से ये लुप्त हो गया बौद्ध धर्म।
तो फिर जैसे मतलब ऐसे होता है कि मरने के बाद स्वर्ग जाएंगे, मोक्ष मिलेगा, तो बौद्ध धर्म का क्या कॉन्सेप्ट है?
ना, वो महात्मा बुद्ध बिल्कुल नहीं मानता। महात्मा बुद्ध तो ये कहता जो कुछ है इसी जन्म के अंदर है, और as you sow so shall you reap, बस जैसा बोओगे वैसा काटोगे, कर्म प्रधान कहते हैं इसको।
अभी हमने बुरा किया तो यही सामने आएगा। ओके, ठीक है,
भाई महात्मा बुद्ध जो नहीं वो कर्म में नहीं, जो किस्मत वाला कर्म नहीं, भाई आदमी को अच्छे काम करने चाहिए, शुद्ध कर्म करने चाहिए, वो कामों को मानता है। और जो कुछ है इसी जन्म के अंदर है और इसी धरती का ऊपर ही, स्वर्ग नरक जैसे नाम की कोई दुनिया में चीज नहीं है। महात्मा बुद्ध इसको बिल्कुल नहीं मानते।
ठीक है। तो ये कुछ सवाल थे जो मेरे थे, उसके अलावा कुछ बौद्ध धर्म के बारे में अगर आप ऑडियंस को बताना चाहते हैं।
नहीं, मोटी मोटी बातें तो वैसे आ गई, बाकी बौद्ध धर्म जो है नहीं वो तो ये कहता है महात्मा बुद्ध तो आदमी के जो है नहीं उसका चाल चलन बढ़िया होना चाहिए, सत्य का सच बोलना चाहिए, चोरी जारी ठगी नहीं करनी चाहिए, नशा नहीं करना चाहिए।
हाँ।
वो एक वे ऑफ लिविंग ही बताता है, बस यही है।
हाँ, ये एक अच्छा तरीका है।
और वो कहता निर्वाण क्या है, जैसे ये कहते नहीं मोक्ष मिल गया हिंदू धर्म के अंदर, वो इस मोक्ष को निर्वाण कहते हैं।
मोक्ष क्या है? हाँ। ठीक है।
निर्वाण का मतलब क्या है, महात्मा बुद्ध ये समझाता, निर्वाण का मतलब है बुझाना, मतलब मोमबत्ती को बुझाना, भाई अपने आप की इच्छाओं को जो है नहीं, उनको इच्छाओं के ऊपर काबू पाना ही जो है नहीं, वो अपने आप की इच्छाओं को जीत लेना, अपने आप को जो नहीं, उसी का नाम निर्वाण है।
बुझाना। हाँ। मोक्ष।
जिस आदमी ने इच्छाओं के ऊपर काबू पा लिया वो जो नहीं एक तरह से समाधि के मोक्ष की अवस्था में पहुंच गया।
ठीक है।
इच्छाओं को के काबू करने का नाम ही निर्वाण है। वो ये कहता है और आकाश में और कुछ नहीं,
तो फिर ये जो
मोक्ष जैसी नाम की कोई चीज नहीं। महात्मा बुद्ध अपने आप को ना तो सन ऑफ गॉड कहता, ना मैसेंजर ऑफ गॉड कहता, वो तो एक आम आदमी की तरह से अपना जीवन व्यतीत करता है।
फिर ये जो स्वर्ग नरक के नाम पे डराया जाता है कि तू नरकों में जाएगा,
ना ना बिल्कुल नहीं, इन सब बातों के महात्मा बुद्ध खिलाफ है, इसीलिए उसको एक साइंटिफिक धर्म कहते हैं।
बौद्ध धर्म को।
हाँ
और चलो,
चलो, ये मोटी मोटी बातें थी बौद्ध धर्म के बारे में, बाकी फिर जरूरत पड़ी तो और कोई दूसरी वीडियो बनाएंगे।
हाँ जरूर डन।
तो ये था भैया बौद्ध धर्म के बारे में और जातियों के बारे में। तो बौद्ध धर्म जो नहीं जाति पाति को नहीं मानता, छुआछूत को नहीं मानता। और द एडविन अर्नोल्ड लिखता द लाइट ऑफ एशिया, भारत माता का सबसे बड़ा सपूत हुआ है जिसका नाम जो नहीं दुनिया में के अंदर चलता है महात्मा बुद्ध।
महा-, महात्मा कितनी कंट्री लगभग इसको, मतलब कितनी कंट्रियों में है?
इससे बड़ा सपूत कोई है
जैसे मतलब एक, अ, जापान,
नहीं। जापान है, चाइना में है, श्रीलंका में है,
अ, बिहार से, नहीं बिहार कहाँ, बिहार में तो ये बोध गया में तो था ही ये
अब गया के अंदर उसने जो नहीं वो ज्ञान हुआ था।
ज्ञान हुआ।
तो और सारा ये साउथ ईस्ट एशिया, वियतनाम है, दोनों कोरिया है, जापान है, बर्मा है, थाईलैंड है, तो ये सारा पूर्वी देश जो नहीं ईस्ट एशिया, ये सारे के अंदर वो है, बौद्ध धर्म है।
ठीक है,
दुनिया का चौथा सबसे बड़ा धर्म है।
बौद्ध धर्म। चलो बाकी धर्म तो एक ऐसी चीज है, गुरुजी ने बताया था कि इस पे कितना ही डिस्कस कर लो इसका कभी अंत नहीं होता।
ना ना, ये जो नहीं हथियार बना लिए नेताओं ने, धर्म और जाति, जिनके ऊपर डिवीजन ऑफ सोसाइटी की जा सकती है, फूट डालो और राज करो।
हम्म, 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 हम्म,
तो बाकी महात्मा बुद्ध जो नहीं वो तो साइंटिफिक सोच का आदमी है, पहला वैज्ञानिक कह सकता हूं मैं उसको देश का, जो धार्मिक वैज्ञानिक कह सकता हूं। और जो है नहीं वो कम्युनिस्ट भी, जब लोगों को ये भी नहीं पता था भाई कम्युनिज्म होता क्या है, उस समय वो जो नहीं वो नास्त भगवान नहीं होता, ये बात करता है लॉजिक के आधार पर जो नहीं काम करो, वो लॉजिक के आधार पर समझाता है, इसलिए वो साइंटिफिक सोच का आदमी है।
हम्म, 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 हम्म।